तो भाई यहाँ हमसे कहा जा रहा है कि फ़र्ज़ करें कि के जे एल के बिल्कुल दरमियान में है, यानी के असल में जे एल का मिड पॉइंट है, और अगर ये बिल्कुल दरमियान में है तो इसका मतलब ये होगा कि ये जो हिस्सा है वो बिल्कुल बराबर होगा इस हिस्से के, यानी जे के बराबर होगा के एल के। अच्छा, हमें बताया जा रहा है कि जे के आठ एक्स माइनस आठ के बराबर है, जबकि के एल बराबर है सात एक्स माइनस छः के, और चूंकि ये दोनों एक दूसरे के बराबर हैं इसलिए हम आठ एक्स माइनस आठ को बराबर रख सकते हैं सात एक्स माइनस छः के। सवाल यह है कि हमें जे एल की कदर मालूम करनी है, यानी जे एल का फासला मालूम करना है। तो हम करेंगे ये कि इस इक्वेशन को हल कर कर एक्स की कदर मालूम कर लेंगे, और फिर जे एल का फासला मालूम करने के लिए हम जे के में एक्स की कदर डालकर जे के का फासला मालूम कर लेंगे। उसके बाद के एल में एक्स की कदर डालकर के एल का फासला मालूम कर लेंगे और उन दोनों को आपस में जमा कर देंगे, क्योंकि इन दोनों को जमा करके हमें, बिल्कुल लिख भी लूँ, जे के को के एल में जमा करके हमें जे एल मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। तो चलें काम शुरू करते हैं। भाई इस इक्वेशन को हल करने के लिए हमें सारी एक्स की जो टर्म्स हैं वो एक तरफ लानी होंगी और जो मुस्तकिल इक़दार हैं उनको इक्वेशन के दूसरी तरफ पर लाना होगा। तो उसके लिए मैं सबसे पहले इक्वेशन के दोनों हिस्सों से सात एक्स को माइनस कर दूंगी। अच्छा, साथ में हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों में आठ को जमा भी कर देते हैं ताकि ये दोनों काम एक साथ हो जाएं। तो भाई यहाँ पर फिर आठ एक्स माइनस सात एक्स को जब हल करेंगे तो हमारे पास सिर्फ एक्स रह जाएगा, ये दोनों आपस में कट जाएंगे। यहाँ पर मस्बत सात एक्स और मनफी सात एक्स आपस में कट जाएंगे और मनफी छः में जब हम आठ को जमा करेंगे तो हमारे पास दो आ जाएगा। तो भाई एक्स बराबर आ गया दो के। चले ऐसा करते हैं, अब जे के की कदर मालूम करते हैं। तो जे के बराबर हो जाएगा आठ ज़रब दो माइनस आठ के। आठ ज़रब दो बराबर होते हैं सोलह के, सोलह में से आठ को माइनस करेंगे तो हमारे पास पीछे आठ रह जाएगा। अच्छा, के एल बराबर होगा सात जमा दो माइनस छः के। अब उसूलन इन दोनों को आठ के बराबर होना चाहिए, क्योंकि हमने शुरू में ही कहा था कि जे के और के एल बिल्कुल एक दूसरे के बराबर होंगे, क्योंकि के जे एल का मिड पॉइंट है, यानी ये जे एल के बिल्कुल बीच में है। चलें देखते हैं कि ऐसा हो रहा है या नहीं। भाई सात ज़रब दो बराबर होते हैं चौदह के, चौदह में से जब हम छः को माइनस करते हैं तो वाकई सिर्फ आठ रह जाता है। तो भाई यूँ हमने परख भी लिया कि के वाकई जे एल के बिल्कुल दरमियान में है। और अब जे एल बराबर हो जाएगा आठ जमा आठ यानी सोलह के। और बस यही हमारा जवाब है।